नमस्कार दोस्तों आज मैं फिर से आपके सामने संगी से जुड़ी एक और वीडियो लेकर हाजिर हो चुका हूँ तो बहुत सारे दोस्तों ने और बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स ने ये कहा कि सर हमें एक साथ सारे बोल तबले के बताए जाएं जिनका हम रियास करें शुरू में देखिए अलग लग जो बोल हैं तबले के उनसे जुड़ी हुई अलग लग वीडियो उनका रियास आपने बोलों का रियास कैसे करना है मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है पर फिर भी काफी देर से मुझे बहुत सारे कुमेंट आ रहे हैं कि सर हमें एक ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें सारे वोलों का हमें स्टाइल पता चल जाए कि हमने तबले पर उन्हें कैसे बजाना है तो चलिए आज मैं सभी जो बोल हैं कुछ बोल ऐसे छोड़ कर जिनका थोड़ा रियास मुश्किल होता है कुछ एक दो बोल मैं ऐसे छोड़ रहा हूँ बागी सारे बोल आपको मैं बता रहा हूँ कि आपने उनका रियास कैसे करना है तो चलिए शुरू करते हैं और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले और जो बैल आइकोन का बटन है उसे जरूर दबा ले ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती जबाने उसकी गहे और संगीत के परिवार से आप आगे बढ़ते रहे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम म δीन के बोल शुरू करते हैं सबसे पहले तो आपने अपना जो हाथ है cपी इसमुश सीधा रखना है आप बीच वाली जो उंगली है आपकी इसको ऊपर ना बजाएंगे अब कैसे वेजाना है ये पीच वाली युंगले उपर है नि अब आप नहीं प्रहार करना है चांटी पर बिल्कुल साइड में यहां पर तो ना बजाना है अच्छ न में Som точ Transport को तो यह नवड़. तो इसमें आपने ध्यान रखना है इसको दबाना नहीं है ऐसे तो ये बोल कुछ और बन जाएगा तो इसलिए आपने धीले हाथ से और धीली उंगली से इस पर परहार करना है कि एकदब बजाकर ये उठ जाए तो ये है हमारा ना बोल अब जो हमारा सेकंड बोल है वो है तू बोल देखिए तू बोल आप असानी से बजा सकते हैं देखिए तू बोल आपने फस्ट या सेकंड उंगली से धीरे से बीज में परहार करना है बट जो ज़्यादा तर बजाते हैं वो फस्ट फिंगर से ही बजाते हैं बीज में आपने बिल्कुल परहार करके एकदम हाथ उपर उठा लेना, उउपर उठा लेना है स्याही के बीज में, कैसे देखिए, ध्यान रखना है कोई भी उउगली टच नहीं करने चाहिए, अगर टच करेगी तो ऐसा बनेगा यह, प्रोपर नहीं निकलेगा, तो पर्स्ट उगली को ही मारना है और बाकी दूर रहनी चाहिए, जादा दूर भी नहीं, थोड़ी सी दूर रहनी चाहिए, यह है हमारा तू बोल, अब आपने बजाना है, यहां पर टीट बोल, अब टीट कैसे बजाना है, देखिए, आपने टीट दो तरह से बजा सकते हैं, एक उल्टा भी होता है एक सीधा भी होता है और इसमें उंगलियों का भी style अलग लग होता है देखिए तीट पहले आपने कैसे बजाना है दो उंगलियां second और third को ती फिर first उंगली से ट ती त यह है first तीट कैसे बजाना है आपने इसका style second इसको उल्टा कर देना है अब देखिए एक और style है जिसमें second finger से टीट स्टार्ट करते हैं अब ऐसे ही उल्टा कर दीजिए आप टीट तो यह है हमारा बोल टीट अगर आपके मन में कोई भी confusion है तो आप मुझे message कर सकते हैं तो मैं उस confusion को दूर करने के लिए अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा तो यह है तिट आगे चलते हैं तो आगे आपने बोल बजाना है तिन अब तिन देखिए यह थोड़ा सा मुश्किल बोल है जो पहले शुरू करते हैं तबला जुनने शुरू किया है उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है पर हो जाता है दीरी दीरे practice करने से अब राया ने इसके उपर ओपने धीली उंगली से तिन बजाना है तो देखिए तिन और ना में बहुत अंतर है तिन तिन ना तो इसलिए तिन गे और राण आंसे बजाना है तिन तो यह है तिन इसकी जो आंस होती है तो बहुत सारे आंस बोलते हैं तो यह बहुत अच्छी होती है जिसके साथ तबला मिलाया जाता है तो तबले की जो आंस ही होती है जो कमपनी होता है साउंड ही होती है जिसके साथ तबले को मिलाया जाता है तो यह ह आगे चलते हैं तो आगे आपने बोल बजाना है कि मदीन के ऊपर बो भी तिन है देखें कैसे इस में फिर्स्ट फिंगर स्ज्चप me 3 थड़ happiness ये भी हमारा तिन भूल है इसमें बीचवाली फिंगर si रहेगी आगे चलते हैं अब चलते हैं हमारी डुग्गी की तरफ तो डग्गे की या डुग्गी के तरफ या धामे की तरफ आपने क्या करना है आपने पहला बोल बजाना है अब देखी गे कैसे बजाना है फर्स्ट या सैकंड फिंगर से आप बजा सकते हैं इसको आपने य गे के कैसे बजाएंगे गे के बजाना तो सेकंड और फर्स्ट गे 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 और इसमें थोड़ा आगे जाकर स्टाइल चेंज होता है थोड़ा सा दबाब आता है कहीं छोड़ा जाता और दबाया जाता है तो यह मैं आगे चल कर आपको बताऊंगा गे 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 यह हमारा बोल ग ये ऐसे भी बजाया जाता है क ये है क बोल तो चलिए अब मैं आगे आपको बोल बता रहा हूं जो इकठे हैं देखिए ना और गे को अगर आप इकठा कर दे तो ये धा बोल बनेगा कैसे देखिए धा अब देखिए तिन और गे को अगर आप इकठा करते हैं तो ये बोल बनेगा धिन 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 ये बोल बनेगा धिन और अगर आप तू और गे को मिलाएंगे तो ये धूँ बोल बन जाएगा अगर आप ती और गे को मिला दे तो यह धी बन जाएगा जैसे टीट को एड़ करेंगे तो यह गे को टी के जग़ा एड़ करें तो क्या बनेगा धिट यह हमारा धी बोल अब देखिए कुछ और बोल है जैसे टीट अब देखिए टीट और की अगर ऐसे बजाएं तो यह टीट टीट बनता है यही हमारा बोल तीर किट है तीर कीट तीर कीट तो यह बोल है तीट कीट तीर कीट यह बोल आगे चलकर जब आप इसको स्पीड में बजाता है तीर कीट यह तीर कीट बोल बन जाता है वैसी यह तीट कीट बोल होता है तो कुछ और बोल जैसे धिर-धिर, धूना, धूना, कत्ता, ये बोल जब आप इकठे बजाएंगे तो इनका स्टाइल भी थोड़ा सा अलग-लग होता है, मैंने आज आज आपको सिंपल एक-एक करके सारे बोल बता दिये, अगर कोई और बोल के बारे में अगर आप जाना चाते कोई एडवां आपको उसका जो solution है, वो बता सकूँ, और ये जो मेरा channel है, ये सभी के लिए है, ये उन लोगों के लिए भी है, ये उन students के लिए भी है, जो अच्छा संगीत सीखना चाते हैं, और जिनके पास या तो पैसे की कमी है, और tuition work नहीं, tuition attend नहीं कर सकते, या पैसे नहीं होते, त अच्छे धंचे आप रियाज कर सकते हैं, तो इसलिए आगे से आगे आप जितनी वीडियो शेयर कर सकते हैं, जरूर करें, ये मेरी जो बिल्कुल मैं आपको सेवा दे रहा हूं, बिल्कुल free है, तो आप आगे से आगे शेयर करें, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही धन् तोस्तों बिल्कुल weeks है, ये मेरी वेयर कर सकते हैं, Det